जब एनपीएल की शुरुआत हुई थी ना, तब इंटरनेशनल प्लेयर को लेके बहुत ही ज्यादा यहाँ पे क्रेज था कि यार शिखर धवन जैसे प्लेयर जाके जो है वो परफॉर्मेंस करके जाएंगे। लेकिन एनपीएल में आपको विदेशी नहीं, देसी खिलाड़ी मतलब नेपाली प्लेयर्स का जो है वो यहाँ पे पावर दिखा है। मतलब हाँ, आज के मैच में तो आप कह ही सकते हो, जहां अनिल शाह की 62 रन की इनिंग, सोमपाल कामी की वो 20वें ओवर में जिमी निशम्स को रन लगाना, 19वें ओवर में अर्जुन गार्थी के वो दो छक्के दो चौके, एंड ओवरऑल जनकपुर बोल्ट्स की टीम को नेपाली प्लेयर्स के हाथों जितवाना कहीं ना कहीं आप कह सकते हो ये एनपीएल जो है ये बहुत ही ज्यादा बड़ा बन चुका है बाकी लीग्स के मुकाबले। अब देखो, बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि यार एनपीएल में जो है वो फॉरेन प्लेयर्स पे डिपेंडेंट होना पड़ता है मैचेस जीतने के लिए, लेकिन अगर आप मेरे से पूछो तो Janakpur Bolts versus Karnali Yaks के बीच में जो मैचेस हुए उसमें ऐसा देखने को नहीं मिला। मतलब जो शिखर धवन यहाँ पे पिच को लेके ये कह रहे थे कि यार टीयू की पिच जो है वो बहुत ही ज्यादा स्लो है, इस पिच पे थोड़ी बैटिंग करना मुश्किल होती है, शॉट्स लगाने जो है वो थोड़े बहुत मुश्किल होती है, बाउंड्रीज नहीं आ रही होती है। लेकिन वहीं पे अनिल शाह, आसिफ शेख ने बैटिंग करके जो है वो बताया कि यार Nepali players TU cricket ground पे अच्छी बैटिंग कर सकते हैं। शिखर धवन भैया, मतलब आप चौदह बॉल पे चौदह रन बना के आउट हो गए, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि यार पिच ही खराब है। खैर ऐसा नहीं कि शिखर धवन जो है वो रन नहीं बना सकते, अभी तक तो पहला ही मैच हुआ और कहीं ना कहीं जो विदेशी प्लेयर्स है उनको एक डिसएडवांटेज ये है कि उन्होंने टीयू पे जो है ज्यादा मैचेस नहीं खेले। अगर आप शिखर धवन की बात कर लो, उन्होंने टीयू पे पहला मैच खेला आज। अगर आप जिमी निशम की बात करो, उन्होंने टीयू क्रिकेट ग्राउंड में पहला मैच खेला आज। तो ओवरऑल जितने फॉरेनर प्लेयर्स हैं उनको ये एडवांटेजेस नहीं है, इसीलिए इनको जो ऐसा लगा। लेकिन नेपाल के प्लेयर्स की परफॉर्मेंस देख के आज दिल खुश है, क्योंकि जिस तरीके की परफॉर्मेंस अगर आप देखो तो आज आपको सिर्फ और सिर्फ नेपाली प्लेयर्स जो है ऊपर दिखेंगे। अगर आप यहाँ पे हाईएस्ट स्कोरर रन में देखो कार्नाली याक्स के टीम में, तो सबसे ज्यादा हाईएस्ट स्कोरर रन जो है वो गुलशन झा, फिर अर्जुन गार्थी, फिर सोमपाल कामी जो है वो दिखेंगे। लास्ट में आपको शिखर धवन दिखेंगे चौदह रन पे सिर्फ। वहीं पे अनिल शाह की टीम में जनकपुर बोल्ट में भी अगर आप देखो तो सबसे ज्यादा हायर पोजीशन पे आपको नेपाली प्लेयर्स अनिल शाह, आसिफ शेख, उसके अलावा लहिरू मिलान था, एंड फिर नीचे जो है जिमी निशम दिखेंगे। तो ओवरऑल कह सकते हो नेपाल के प्लेयर्स भाई इंटरनेशनल प्लेयर्स से अच्छी परफॉर्मेंस जो है वो एनपीएल के अंदर दे रहे हैं। नेपाली प्रीमियर लीग जहां पे विदेशी खिलाड़ी और उसके साथ साथ नेपाल के खिलाड़ी साथ में खेल रहे हैं, वहां पे नेपाल के प्लेयर्स जो है वो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। क्योंकि ऐसा लग रहा था एनपीएल से पहले कि यार फॉरेनर प्लेयर्स जो है वो आके बहुत ही ज्यादा डोमिनेशन दिखाएंगे एनपीएल के अंदर, लेकिन वैसा कुछ हुआ ही नहीं। डोमिनेशन जो है वो नेपाल के प्लेयर ने दिखाया और खास करके जनकपुर बोल्ट की टीम की जो डोमिनेशन रही है वो बहुत ही ज्यादा बेस्ट रही है। मतलब पहला मैच आप जो है वो बहुत ही आसानी से जीत जाते हो, दूसरा मैच आप जो है बहुत ही आसानी से जीत जाते हो। अगर मैं आपको बताऊं तो जनकपुर बोल्ट की टीम जो है उन्होंने पहले मैच में भी जो आठ विकेट से जीत हासिल की थी, दूसरे मैच में भी आठ विकेट से जीत हासिल की है। दोनों मैच में आठ आठ विकेट से जीत हासिल करना और चार पॉइंट के साथ में जनकपुर बोल्ट की टीम जो है टॉप पे है। कार्नाली यक्स की टीम जब हमने देखा था तो हमें लग रहा था कि यार कार्नाली यक्स की टीम जो है वो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग साइड है, क्योंकि इनमें बड़े बड़े नाम थे, चैडविक विल्टन, शिखर धवन, बाबर हयात, समझ रहे हो। लेकिन जनकपुर बोल्ट ने हरा दिया। नेपाल के सिर्फ दो प्लेयर्स ने भाई परफॉर्मेंस करके दिखा दिया। शिखर धवन के सामने, चैडविक विल्टन के सामने जब अनिल शाह आसिफ शेख बैटिंग कर रहे थे तो यार जो ये प्लेयर्स थे वो देख रहे थे, क्योंकि उनसे रन नहीं बने, लेकिन ये दोनों प्लेयर्स ने मिलकर एट्टी रन की पार्टनरशिप लगा दी। ओवरऑल एनपीएल का तीसरा मैच बेस्ट था एंड कल जो मैच है वो सुदूर पश्चिम वर्सेस विराटनगर किंग्स के बीच है। अब यहाँ देखना यह है कि सुदूर पश्चिम जो है वो विराटनगर को हराती है, विराटनगर किंग्स जो है सुदूर पश्चिम को हराती है, क्योंकि अगर आप देखो तो विराटनगर किंग्स पहला मैच ऑलरेडी हार चुकी है, लेकिन सुदूर पश्चिम नहीं चाहेगी वो पहला मैच हारने के लिए। तो कहीं ना कहीं दीपेंद्र सिंह एरी की टीम का एम रहेगा कि पहला मैच जो है वो हम जीते। बाकी इसको लेकर आप क्या क्या सोचना है नीचे कमेंट में बताना, क्योंकि शिखर धवन की इनिंग अगर आप मेरे से पूछो तो उतना खास नहीं रहा, दिल जीतने वाला इनिंग नहीं रहा जितना हाइप जो है बना था एनपीएल के अंदर। वहीं पे आ, बाकी खिलाड़ी जो चैडविक विल्टन वगैरह थे उनका भी हाइप बहुत ज्यादा बनाया गया था, लेकिन कोई भी प्लेयर जो है वो उस नतीजे पे खड़े नहीं उतरे, समझ रहे हो, ऐसा है। लेकिन नेपाल के देसी प्लेयर ने उन्होंने अपना दम दिखाया टीयू क्रिकेट ग्राउंड में, उन्होंने रन्स बनाए टीयू क्रिकेट ग्राउंड में और जनकपुर बोल्ट्स ने दिल जीता यहाँ पे फैंस का। दो बैक टू बैक इतने डोमिनेटिव तरीके से जीतना कोई छोटी बात नहीं होती है। आप बहुत अच्छी टीम के अगेंस्ट जीते हो। कार्नाली सोमपाल कामी समझ नहीं पा रहे थे यार क्या करना है, वो कंफ्यूज थे, उनके ओवर्स में रन पड़ रहे थे। जिमी निशम ने सोमपाल कामी को जो है दो बैक टू बैक बाउंड्रीज लगाई, हालांकि सोमपाल कामी ने भी जो है जिमी निशम को बाउंड्रीज लगाया था, तो वो हिसाब किताब जो अपना पूरा हो गया, समझ रहे हो, ऐसा है। बाकी इसको लेके आपका जो कुछ कहना है नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। एंड एनपीएल का भी सिर्फ तीसरा मैच हुआ और इतना ज्यादा बवाल जो है हो चुका है, इतना ज्यादा आप कह सकते हो बड़ा इवेंट जो है ये हो चुका है। बाकी अभी और भी मैचेस आना तो बाकी है। वीडियो के ज्यादा शेयर कर देना एंड आपको ओपिनियन कमेंट सेक्शन में लिखना कि आप इसके बारे में क्या सोचते हो।